गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे चैप्टर टू इंग्लिश ग्रामर में पार्ट्स ऑफ स्पीच स्टार्ट करते हैं। We can divide words into various classes ठीक है? They are called parts of speech उन्हें क्या कहा जाता है? पार्ट्स ऑफ स्पीच कौन कौन सी होती है पार्ट्स ऑफ स्पीच एट होती हैं। फर्स्ट है हमारा noun pronoun adjective verb adverb preposition conjunction and interjection ठीक है? स्टार्ट करते हैं नाउन से। ए नाउन नाउन की डेफिनेशन क्या दी हुई है इसमें? A noun is the name of a person place animal or thing a noun किसको कहते हैं? किसी व्यक्ति, स्थान, पशु या किसी वस्तु के नाम को हम नाउन कहते हैं। इसके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। Lucknow is a big city Suresh is good boy Mahabharata is great epic and the Taj of Agra is worth seeing ठीक है, ये सब किसके हैं? नाउन के एग्जाम्पल्स हैं। आगे चलते हैं। कलर्ड वर्ड आर नाउन वो कह रहे हैं कि जो जितने भी इसमें कलर्ड वर्ड है मतलब कि रेड उससे लिखे हुए हैं, ये सब क्या है? नाउन्स हैं। अब आगे बताया हुआ है कि kinds of nouns kinds of noun noun कौन कौन से होते हैं? फर्स्ट है हमारा proper noun common noun collective noun abstract noun and material noun ये इससे पहले मैंने आपको चैप्टर में भी समझाया था तो आज हम चलते हैं इसको पूरा एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले है हमारा प्रॉपर नाउन अब प्रॉपर नाउन क्या होता है? A proper noun is the name of some particular person place or thing proper noun वो होता है जो किसी पर्टिकुलर पर्सन का नेम हो या किसी प्लेस का या थिंग का, उसे कहते हैं हम proper noun for example the Ramcharit Manas is a religious book जो रामचरित मानस है वो क्या है? एक धार्मिक बुक है। तो हम किसी पर्टिकुलर बुक के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? जैसे रामचरित मानस, है ना? तो जिस कभी पर्टिकुलर जिस भी चीज़ के बारे में बात होगी उसका नाम लेके तो वो प्रॉपर नाउन के अंतर्गत आएगी। नेक्स्ट आता है there is the Red Fort in Agra. और वो कह रहा है आगरा में, आगरा की बात हो रही है पर्टिकुलर सिटी की। अब वो कह रहा है उसके अंदर क्या है? रेड फोर्ट है है ना? तो फिर रेड फोर्ट किसी बिल्डिंग की या किसी थिंग की उसकी बात हो रही है तो इसलिए क्या कहेंगे हम यहाँ पर? प्रॉपर नाउन नेक्स्ट है the Indian Oceans washes the feet of Mother India जो इंडियन ओशन है मतलब कि हिंद महासागर है, वो भारत भारत माता के क्या धोता है? चरण धोता है। अब नेक्स्ट है, Bharat is a vast country Bharat एक क्या है? सबसे मतलब व्यापक कंट्री है, विशाल देश है। अब वो इसमें भी क्या कहा है कि जो बोल्ड वर्ड्स हैं वो क्या है? सब प्रॉपर नाउन है। नेक्स्ट आता है हमारा common noun every person place or thing of the same class is known as the common noun जो कह रहा है कि एवरी पर्सन कोई भी व्यक्ति हो प्लेस हो या कोई भी वस्तु हो, लेकिन उसी सेम जाति की हो तो वो सब क्या कहलाएँगे? कॉमन नाउन उसमें किसी पर्टिकुलर के बारे में बात नहीं की जाती, पूरी उनकी जाति के बारे में बात की जाती है। जैसे कि Ramesh is a good student, ठीक है, स्टूडेंट अब बहुत सारे हो सकते हैं, तो स्टूडेंट हमारा क्या होगा, इसमें स्टूडेंट होगा हमारा नाउन, ठीक है, तो कौन सा नाउन होगा, कॉमन। गर्ल्स, अब गर्ल्स बहुत सारी हो सकते हैं, गर्ल्स आर डांसिंग, हमें कोई पर्टिकुलर नाम नहीं पता कि कौन डांस कर रही है, तो कह रहे हैं गर्ल्स आर डांसिंग, तो ये क्या हो गई, common noun. Cow is useful animal, है ना, और birds are flying in the sky, birds sky में फ्लाई कर रही है, तो वो कहीं किसी पर्टिकुलर बर्ड के बारे में नहीं बता रहा कि ये पैरट है या फिर या ये गोरैया है या कोई भी मतलब, तो ये आउल है, कोई भी पर्टिकुलर बर्ड के बारे में नहीं शो कर रहा, तो ये क्या होगा, कॉमन। नेक्स्ट आता है हमारा थर्ड वाला कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं, a collective noun is the name of a number of और कलेक्शन ऑफ पर्सनस और थिंग। इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ कलेक्शन, मतलब कि पूरी संख्या को चिन्हित किया जाता है, मतलब एक से ज़्यादा होते हैं, इसमें पूरी कलेक्शन होती है पर्सनस की या थिंग्स की, तो उसे हम कहते हैं कलेक्शन कलेक्टिव नाउन। जैसे कि I read in class fifth, अब पूरी क्लास क्या है, पूरी एक क्लास एक बच्चे की तो होती ही नहीं है, बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो वो कलेक्टिव नाउन के अंतर्गत आएगी। नेक्स्ट आर्मी, आर्मी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर कलेक्टिव नाउन। टीम, टीम में भी बहुत सारे आ, वो होते हैं, प्लेयर्स होते हैं, तो ये सब क्या हो जाएगी हमारी ये कलेक्टिव नाउन। बंच फ्लावर्स, एक एक फ्लावर तो एक होगा, और जब उसके फ्लावर्स के बहुत सारे हैं तो वो क्या हो जाएगा, एक बंच ऑफ फ्लावर्स कहलाएगा। तो बंच क्या है हमारा, कलेक्टिव। अब आता है next abstract noun. Abstract noun क्या होता है, an abstract noun is the usually the name of a quality, है ना, एक्शन, एक्शन और स्टेट। ये किसी हमारे गुण को या हमारी स्थिति को या हमारे कार्य को बताता है। जैसे कि for example action is the thy duty, तुम्हारा मतलब कार्य करना तुम्हारी क्या है, कर्तव्य है, ड्यूटी है। नेक्स्ट है he was a leader of freedom movement, ये फ्रीडम मूवमेंट क्या है हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। चाइल्डहुड बचपन है, ये होता है युवावस्था है, बुढ़ापा है, ये सब क्या है हमारे, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। जजमेंट न्याय निर्णय देना, ये सब हमारे क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, कोई गुण है। नेक्स्ट आता है हमारा material noun. Material noun is an something use for making other things, जिससे कि हम जिस धातु से कोई और चीज़ बना सकें तो वो सब क्या कहलाते हैं हमारे मटीरियल नाउन। मटेरियल नाउन में some of the sweets are made of milk. अब मिल्क से हम बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं तो मिल्क क्या है हमारा material. Pots are made made of clay, है ना, क्ले क्या होती है, मिट्टी, मिट्टी से हम बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं तो वो क्या है हमारी, ये मटीरियल है। Gold is costly metal, his father works in a steel company, steel भी हमारी क्या है, मटीरियल है। Curd is the made for from milk, और कर्ड किससे बनाई जाती है, मिल्क से, दही, है ना, तो वो भी क्या है हमारा मिल्क मटेरियल नाउन है। नेक्स्ट चलते हैं अब हमारी एक्सरसाइज। फर्स्ट एक्सरसाइज है हमारी match the common noun with collective nouns, ठीक है, इसमें कलेक्टिव नाउन को कॉमन नाउन से मैच करना है। अब शीप है, अब शीप के जो ग्रुप को क्या कहेंगे हम, शीप का जो ग्रुप होगा, शीप के ग्रुप को हम कहेंगे फ्लॉक, तो इसके आगे यहाँ पर लिखेंगे हम एक, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्लेयर्स। प्लेयर्स किसको कहते हैं, प्लेयर्स सारे प्लेयर्स मिलकर क्या बनती है, एक टीम बनती है, तो यह हो जाएगा हमारा ये वाला सेकंड।
स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स मिलकर सब क्या बनाते हैं, क्लास बनाते हैं, तो ये क्लास मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा माउंटेन्स। माउंटेन्स मिलकर क्या बनाते हैं, एक हाई रेंज बनाते हैं, तो ये हो जाएगी हमारी रेंज। फ्लावर्स, अभी बताया था फ्लावर्स मिलकर क्या बनाते हैं, एक बंच बनाते हैं, तो ये हो जाएगा बंच। रोबर्स, रोबर्स का एक गैंग होता है, रोबर्स मिलकर जो डाकू होते हैं उनका एक गैंग हो गया। शूज़, शूज़ का क्या होता है, शूज़ मिलकर दो शूज़ मिलकर बनाएंगे एक पेयर। एंड कैटल, और कैटल जो पशु होते हैं उनका मिलकर होता है एक हर्ड, मतलब झुंड या समूह। ठीक है, तो ये आप अपने इसमें अपनी बुक में, अपनी अपनी बुक में सब स्टूडेंट्स इसे मैच कर लेंगे। आगे चलते हैं second exercise, make abstract noun from the following words. इनसे क्या बनाने हैं, इन वर्ड से हमें एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाने हैं। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट वर्ड है यूथ, सॉरी यंग, तो यंग का बन जाएगा हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ये हमारा यूथ। ठीक है, पुअर, पुअर गरीबी, तो गरीब होता है तो गरीब से बन जाएगा हमारा गरीबी, तो पॉवर्टी या पुअरनेस। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट माने ईमानदार, तो इसका बन जाएगा ईमानदारी, ऑनेस्टी। पोलाइट, विनम्रता, पोलाइटनेस। लिव, जीना, तो जीवन, इसका क्या हो जाएगा जीवन, life, L I F E. ठीक है, नेक्स्ट है फ्रेंड, फ्रेंड का हो जाएगा फ्रेंडशिप, मित्रता। नो, नो माने होता है जानना, और नो का एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा नॉलेज। ठीक है, तो ये सब इसके क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और ये आप इसके सामने इसको लिख दीजिएगा। नॉलेज की स्पेलिंग होती है K N O W L E D G E. Next चलते हैं हम। नेक्स्ट है fill in the blanks with proper words given in the bracket. आपको इनके जो वर्ड ब्रैकेट में दिए हुए हैं उन, उनको फिल करना है। सबसे पहले है हमारा dash is a precious metal, तो मेटल क्या है इसमें हमारी गोल्ड, तो सबसे पहले इसमें आ जाएगा हमारा गोल्ड। ठीक है, नेक्स्ट है dash essential for our life, हमारे जो उसके लिए जीवन के लिए क्या ज़रूरी है, वाटर, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पर आ जाएगा वाटर सेकंड वाले में। Sweaters are made of, sweaters किससे बनते हैं हमारे, वूल से, तो इसमें आ जाएगा wool. Dash is most useful for health, health के लिए क्या ज़रूरी है, मिल्क। नेक्स्ट है in Bengal people eat a lot of, तो बंगाल में के लोग ज़्यादातर क्या खाते हैं, राइस, चावल। Mumbai is a famous, Mumbai किस लिए फेमस है, फॉर कॉटन इंडस्ट्री, मतलब कि कपास के लिए, कॉटन क्लोथ्स के लिए। और dash is a liquid metal, liquid metal क्या है, मरकरी, तो ये हो जाएगा हमारा मरकरी। ये मरकरी बुध वाला मरकरी नहीं है, ये मरकरी एक जो होता है जिसमें थर्मामीटर में हम नापते हैं, तो वो मरकरी। ठीक है, तो ये आप अपनी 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 बुक में फिल कर लीजिएगा। I hope आपको ये सब एक्सरसाइज अच्छे से समझ आ गई होंगी। अगर कोई भी आपको क्वेरीज है तो आप मुझे comment बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.